नमस्कार दोस्तो वागत है आपका टीसी फायसन में जईसे कि पिछले वीडियो में हमने इसकी सटक की कटिंग करी थी और आपको बता था की जैसे की इसमें नम बागेरा पीछे फुलावसा आता है बैक में तो उसके वारा में हमने बताया था तो उसकी जो आस्तीन थी वो उ हमने जैसे की हटा देते हैं इसका पिछला वीडियो नहीं देखा है तो उपर आई बिटन में आपको मिल जाएगा तो जैसे की डबल रच का ये कपड़ा था तो हमार पास ये जो कपड़ा है ये कुछ इस तरीके से बचा है तो अब हम क्या करेंगे इसको बिल्कुल हमको रखेंगे तो यहां से हम नाप लेंगे किनारे से कोई मतलब नहीं है किनारा हटा देंगे और यहां से नापते हैं तो देखें नौ इंच आ रहा है जैसा कि इसकी जो चेश्ट है बो है 38 और इसका जो तीरा है बो है 17 तो फिटिंग में इसका जो आर्मोन निकला है वो उसक दो कुछ। कि उसके बाजू हुआ है हमारी वह चवज अब देखिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। येक तो अधेक्न हम जैस से रखते हैं कि जैसने की 24 तो हिंने, लिकीं इस वीडियो में आपको दो तरीके बताऊंगा जैसे कि बाजू जो है वो माल लेजिए आपकी 24 है अब इसमें क्या है अब इसमें क्या है आपने माल लेजिए उपर कितना मार्जन आपको लेना है जब बाजू चड़ाएंगे तो पक्की लब बाजू चड़ाएंगे या फिर कच्ची लब लाग बली चड़ाएंगे तो उसमें कितना आपको मारजन लेना है वो आपको उपर छोड़ देना है अब जैसा कि यहां पर हम बाजू में उपर हाइड में एक इंच मारजन लेंगे तो जैसा कि पकी लब बाजू चड़ेगी तो डबल यहां पर मारजन जाएगा तो इसलिए जो है हम एक इंच उपर छोड़ देते हैं एक इंच हमने छोड़ दिया आप जितना भी लें अगर आप पौन इंच ले रहे हैं तो आप पौन इंच छोड़ें उपर तो यह तो ओगे उपर का मारजन अब उसके बाद हमारी बाजू कितनी आ रहे है यहां पर 24 ओके यह आ रहे है 24 इतनी तो है बाजू हमारी कंप्लीट मतलब कफ लगने के बाद इतनी हमारी चाहिए उपर का मार्जन छोड़नेके बाद अब देखे जैसे कि में कफ जो है भूर हम झालेंगे अब बैसर बारों सबसक्राइप में रखते हैं। निलेक हैं werde 20 द खीख सब्सक्राइब कंटों नेन गारां दोर। यहां से क्या है यहां से देखिए हमारी बची साड़े 21 अब साड़े 21 में है क्या क्योंकि इसमें हमको अभी जो कफ हम जड़ेंगे तो उसके लिए हमको मारजन चाहिए होगा तो उसके लिए जो मारजन है आदा इंच का मारजन उसके लिए हो गया थोड़ा बहुत हमारी बा तो अब अगर आपको उपर से हम नापेंगे तो देखे हमारी कितनी आ रही है हमारी साड़े तेईस में एक सुथ कम तो अब आपको जैसे आपकी इच्छा हो वैसे आप रख सकते हैं कहने का मतलब लेकिन हम जो है हम हमेशा से ही बाजु जो है वो थोड़ी सी लंबी ही रखत तो यहांबर हम पॉने 24 रख देंगे वाजु अपनी वैसे तो हम 24 रखते हैं लेकिन थोड़ी से कम रख देंगे तो अगर आप मजरमेंट के इसाफ से निकाला है तो अपने इसाफ से तरीके से रख सकते हैं लेकिन अगर आपकी बात जादा अब ले लेता है कारी आप बन देते हैं तो उसमें क्या अगर आप उसे किसी ने उपर ज्यादा दवाव ले लिया या फिर नीचे थोड़ा सा ज्यादा च्छांट दिया तो जो है उससे कुछ होता नहीं है अब देखें यह वाली है यहां पर भी जो बाजू है वो हमारी उतनी ही है मतलब जितनी हिए हमारी हम इतनी ही रख देते हैं तो क्या है विशी यह फेब पक हमारी सी त्षमरें भी जाती parties 김ृश्व कैंट वाशोटी हो जाती है तो इसे लिए हम झतनी होते हैं उतनी ही रख दो बहुतर लेकिन अपने हिसाब सनबर्ना sports के साथ से आप चाहें तो उसके साथ से रख सकते हैं चाहें तो आप जितनी बाजू हो उतनी ही रख सकते हैं ओके तो देखिए यहां पर हम सीधा-सीधा निसान लगाएंगे अब यहां पर बिल्कु सीधी बाजू है तो हम यहां पर सीधा-सीधा निसान लगा देंगे यह रहा अब यहां से में कितना रखेंगे तुझेडि यहांoutez हमको रखना है चार क्यास यहां से चार हैं सीधा सीधा बन रहा है हिसाब से अगर हम सीधा सीधा बन रहा है इस है हुआ कर थेंगे तो तो यहां से आप three फिर यहां से फिर आप तल अप ह transplant नरैने मारेगा उसके आप पहनें तो आपके बाजू नीच यहां से छोटी हो जाएगी कोई भी हाँत ओपर करेगा तो बाजू जो है एकदम उपर किरास में अगर इसको चार इंच रख देंगे तो यह बहुत जादा गुलाई में हो जाएगी आगे का हिस्सा तो सही रहेगा लेकिन पीछे का हिसा बहुत जादा गुलाई में मारेगा उसके बाद जब आप सड़ पहनेंगे तो आपकी बाजू नीच यहां से छोटी हो करता है कि किसकी कितनी बाजू है अगर बच्चे किये तो आपको कम रखना और और किसी की ज्यादा है तो आपको थोड़ा-थोड़ा बढ़ाते हुँ चले जाना तो तीन इंच उसके वासादे तीन सवा-दीन इंच इतना ही कड़ता ही ज़्याद है लेकिन हम यहां पर सीधी में जैसे कि हमने आपको बताया है कि कि अब इस इसे कि अब ने बताया है यहां पर हम चार इंच रखेंगे अब यहां पर हम जो है आएसे आपको गुलाई दे देना सिंपल सा और कुछ करने की जरूरत नहीं है ओकि यहमने गुलाई दे दी अब यहां पर का जो हिस्सा है बोम सीधा-सीधा हमको 9 गर्Get रखना है और नीच इधर साइड में हम कित्वार हैंगे इधर साईड में अम रखेंगे फिटिंग की जैसे किश कप है तो यहां पर साड़े पांच इंच यहां पर रखेंगे तो इसमें जो प्लेट आएगी पो हल्की आएगी थोड़ी सी तो दोस्तों इसको थोड़ा साम और बढ़ा रहा हैं इधर साइट में अब बू क्यों कि जैसे कि हमने इसमें मार्जन छोड़ा था अलग से आदा इंच का तो वो जो मार्जन है वो यहां पर हमको इसमें भी बाजू में दे देंगे तो यहां पर जो है साले पांच इंच यह रहा और चार इंच तो ऐसे ही रहेगा और यहां पर जो मार्जन है तो बैसे आर्मोर हमारा कितना है नौ इंच और इसमें जो मार्जन आएगा तो नौ इंच बैसे हम काट रहे हैं बाद में मार्जन आपको समझाएंगे बना आप तो जैसे कि नौ इंच है तो नौ इंच हमने कर दी बसमने कपड़ा इतना बढ़ा दिया इसलिए तक यह बाद में मार्जन छोड़ सके अब मार्जन का मतलब यह नहीं हमने एक्ट्रा अलग से मार्जन छोड़ा है वैसे सट में छूटता नहीं है मैं आपको दिखा देता हूं जिन लोगों ने सिरी नहीं देखी है तो जैसे कि गुलावी बाली है यहां से हमको काटना चाहिए थी सट लेकिन अमने इसलिए काट है तो जैसे कि अभी आगर हम में पहनना नहीं है माली यह च्छह मैने बाद हम पहनेंगे या फिर जो है साल बार बात पहनेंगे रखी रहे गी यह सट तो इसमें क्या है कि माली कभी मेरा मतलब थोड़ा सा एक या देड़ सीना ज्यादा हो गया या फिर जो है पेट पेट होगय तो जो है अगर हमको माल कि स्थंड में इनर गजगरा पहना हुई अंदर साइड में जादा हूए मस्तलब चैष्ट बढ़ गए या पिट बढ़ गए एंर भेकर पहन हें तो ट्रिम कर लें गए तो इसलिए हमने अलग से एक्ट्रा मार्जन इसका छोड़ा है तो भई हम को आर्मोर में थोड़ा सा यहां पर बाजू में छोड़ना होगा तभी तो हमारी अगर हम धीली करेंगे तो पूरी हमारी यहां बाजू से सहीद लूज होगी बनना बाजू अगर हम उतनी ही रखें पंटी अब सवाल यह है कि आपको लगाना कौन सी है तो दिखे कोई सी भी फंटी लगाएं यह जो हिस्सा है यह थोड़ा सा ज्यादा रहना चाहिए यह कम रहना चाहिए ऐसे सेम में जाए अगर आप इसको ऐसे करके लगा देंगे ऐसे करके यह रही पंटी तो क्या है यह हिस्सा तो इतना ही है यह सीधी सीधी यहां पर आ जाएगी फिर यह गुलाई हुए यहां पर थोड़ी सी टाइट हो जाएगी जाथा तो हमको क्या करना है हमको थोड़ा सा ऐसे करके हमको लेना चल तो हमको क्या करना इस तरीके सा थोड़ा सा रखना होता है ऐ कि इसको थोड़ा साम वैसे तो यह बहुत ज्यादा राउंड बनेगा यहां पर तो यहां पर थोड़ा सा ऐसे में रखना एक किरास में तो यहां पर जो हैं थोड़ा सा फंटी को उपर बढ़ा देंगे और इस तरीके से यह आ जाएगी यह हमने निसान लगा दिया अब इस वाली फंटी से देखते हैं कहां पर कितना आता है फरक तो देखें इतना फरक आया हमारा लगवग आदा इंच का और सीधी सीधी की बात करें तो सीधी सीधी में देखिए कितना आएगा लगवग यहां से जो है एक इंच में एक सूत कम इतना फरक आ रहा है तो यह बाली सेपसट में जब भी फंटी लगाएं तो नीचे देखें कितना ज्यादा कितना उतारा है और यह इस तरीके से मतलब लगवग जो है हमने 5 इंच नीचे उतार दी फंटी और इधर साइड में 5 इंच उतार दी उसक मतलब जिन्दा ज्यादा फिटिंग में ना ज्यादा लूज है और फंटी आप लगा रहे हैं किसी की अस्तीन में तो यह आप यहां से लगा सकते हैं इससे क्या होगा आप देखिए आदाइंच हमारी और अगर आदाइंच हमारी बाजू लूज हो जाएगी तो अगर जैसे क अगर हम सीधी वाली लगा देंगे तो यह जाधा लूजिंग में आ जाएगी लेकिन हमारी बिल्कुल फिक्स आएगी जह सही आएगी तो यहांपर ज़ाय dwa कि आप यहांट करें कि इतना काम कंगा रहा हो गए लेकिन हम को मार्जन प्र चोन ना करेंगे मतलब जुड़ाई हम को यहां से ही करना है अपनी मारें वतना हि किसी की माली देड़ की बना रहे हैं तो आपको अलग से मारी दिनी जरूर्वत नहीं पड़ती है लेकिन हम आपनी बना रहे हैं तो इसलिए ये छोड़ रहे हैं अब हम यहां पर कटिंग कर देते हैं सबसे पहले कर आप कर्णियोघियोफ कि नह Old City किव लाग़द किवसी तु zijलाई जाप़पश हिसी टेड़प़फनी लेड़बच offense जाप़प़बबबबबबबबबब हम concept कि अब इसमें यह सिस्टम नहीं है कि बैक कॉंस है इसमें सामना कॉंस है कोई साभी इसमें यूच कर सकते हैं तो यहां पर क्या करेंगे अब देखे यहां पर कुटकाम लगा लेते हैं को इतना ही सीधें यहां से ही जोड़ना है देखे यहां पर हम कातेंगे अपना इस तरीके से सीधासिधा रखेंगे जो चाकपटी है गो कातेंगे कि यहां पर कुटका लगाया कि यह रहा चाकपट्टी जो है आप अपने इसाब से रख सकते हैं तो यहां पर जो है चाकपट्टी हम रखेंगे सबा पांच इंच की और सिर्फ इसमें एक साइड में आपको काटना है बैक साइड में यहां से आप इसको जैसे कि साड़े नौ है साड़े नौ में पौने पांच यहां पर रख दिया और यहां आपर हम ताल एक इंच का काटेंगे एक से सवाव इंच चौड़ा मतलब गहरा तो यह हमारी बाजू कुछ इस तरीके से कटी है अब इसकी फिटिंग जो है वो बिल्कुल डलते हैं सेट्मियों में वहीडिये नहीं जो हम डालेंगे इसकी श्टिशिशिंग जरूँ देखिएगा यूंकि उसमें पेस्टिंग बिल्कुल ही होगा वह त्रीके से लेकिन जब हम चिपकाएंगे इसमें क्या होसे जब हम धूलते बगए रहा हैं तो हमारे कफ और वह हल्की होता है तो इसलिए पैसिति इसमें पड़ेगी तो इससरे तो उसमें जो है बहुत ही सही रहेगा तो बूबाली मुझे ठीक लगी तो मैं पेश्टिंग डालूंगा तो यह तो अब बाजू कट गए अब बचाए तीरा तो जैसे कि यह है हमारे पास कपड़ा तो यहां पर सबसे पहले जो खड़ा कपड़ा होता है यह तो बेड़ा कपड़ा है यह खड़ा कपड़ा है किनारा वाला जो होता है वो खड़ा कपड़ा तो खड़ा कपड़ा में ही हमारा तीरा की लो लंबाई होती है मतलब जो लंबाई का मतलब यह होता है कि दुसरे मुड़े से लेके दुसरे मुड़े से कटता है समझ एक आफ कल रहेगा कि ये काम हमारा इतना हो गया अब हम क्या करेंगे इसको कपड़ को डबल कल लिया उत्तिना अइक कप्ड़ करना जितना आपका 13 है उसे थोड़ा से एक देडाल इंस ज़्यादा क्योंकि कि हमको कपड़ा ज्यादा खराब नहीं करना होता है और भी चीज़े निकाल ला होती है तो इसलिए तो तीरा जैसे की सत्रा है और इसमें मार्जिन जाएगा तो यहां पर बनेगा नौ इंच तो थोड़ा साम और भी इसको कम कर लेते हैं कि बस इतना ही हम रखेंगे इतने में हमारा तीरा बैट जाएगा अब हम कटिंग करते हैं तीरे की तो तीरे के जो खड़ा कपड़ा है उसके तार बिलकुर हमारे सीधे रहना चाहिए इसका दियान रखना है सबसे पहले हम सीधा निसान लगाएंगे उपर साइड का यहां प तीरा जो है वह हम रखेंगे 5.5 इंच का जैसे की डबल तीरा है तो इसमें ज्याद़ चौड़ा नहीं रखा जाता है तो इसमें 5 रखेंगे तो दो सुद कम और यहां पर बिलकुल हम को सीधा कर लेना तार हमारे सीधे रहना चाहिए अब हम क्या करेंगे यहांपर जो तीरह है वो है मार रख दिया है तो यहांपर हमने नव रख दिया उसके बाद आपको बॉक्श टाइप का बना लेना है तो थीके नाव इंच इदर साइड में और नौ इंच इदर में कि ही इह मारे सीधा हो गया बिल्कुल करå कम लामा एक तना दर साड़े पंदा कप हम रखेंगे तो 3-5 15 है 10 इंच आधा सूत और हमने आगे का सामनम में कितना प्राव तरदर आ ही तीन इंच में कम नहीं रखना है हमको पूरा पूरा अपना जितना है उतना ही रखना तो हम उतना ही रखेंगे पीछे की पहने पर फसे नहीं आपर कालर बिल्कुल एकदाम फिक्स आना चाहिए गले में तो इसलिए आगे का जो हाला होता है उसको हम छाट के बराबर थोड़ा वोत कर सकते हैं लेकिन पीछे के जितना कटा होता है उतना ही होता है हमको पीछे छाटा छोटी नहीं करना होती है तो इसलिए जो है हमने तीन इंच आदा सूथ यहां पर रख दिया अब यहां पर जो कंदी हमने ग इसान हमको लगा लेना है अब हम क्या करेंगे चितनी कंदी है और उसके बाद जो है यहां से यहां तक किरास में हमको लेना है जो सामने की जो कंदी है अभी मैं आपको दिखाता हूँ बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं इस चीज से तो भो भी मैं आपको बता दूँगा देखिए यह वाली जो कंदी है यह वाली सटकी यह पौने दो इंच की अमने गिराई है तो जितनी आप इधार साइड के कंदी गिराएं अगर आपने दो इंच की गिराई है यहां पर तो आपको दो इंच पीछे तीरा भी गिराना होगा और अगर आपने कंदी पौने दो इंच की गिराई तो आपको पौने दो इंच का तीरा यहां पर गिराना होगा अगर आपको यहां पर तीरा भी धा इंच का गिराना होगा तो एक बरावर आना चाहिए समझे ना तो य पो हमको इस तरीके से रखना हो गाई नोने 12 इंश कर यहांपरमें रखना होगा थोड़ा सा हमको कैना हलका साथ फार में रखना है और इस तरीके से बिल्कुल आइसे ऐसे में कर दें है मालू है उनकी गुलाई हमेशा हिसे ही रहती है मतलब चौकोर में जाके फिर ऐसे करके जाएगी तो इसलिए उनकी जो फिटिंग होती है वह एक्दम परफेक्ट आती है यह जो तीरा है यहां से हमको कि हमको एक सूट डाउन रखना होता है नीचे का हिस्सा कि अपये हैं 15 एक सूट कम ना प्रहूंगे तो नव손त kingdom यहां पर ना प्रहूंगे तो नव ने समारा पूर तो इस तरीकशेश से वह हलका सा रांड में रखना होता है क्योंकि अमारी जो सॉड़र की गुलाई होती है इसके लिए यह होता है अब सड़ में गुलाई काटते हैं तो वह हमसों काटते हैं अग्पूज लोटता संट वग्पूबफूब लोग्पूब कि भीज़ ग्पूब कि अग्पूब कि वग्पूब झाट वग्पूब मुपूब अब देखिए अब देखिए यह जो है बीच में कितना है मारा नौ इंच है इधर साइड में कितना है नौ इंच में एक सूथ कम इसकी जो है इसकी जो गुलाई है उसको सेट करते हैं थोड़ा सा अंदर को दबेगी थोड़ी थी अब यह सही है तो देखिए यहां पर हमने पिछले वीडियो बताया था जैसे कि कालर यहां पर बैठ जाएगा तो साथ इंच बचेगा तो साथ इंच ही देखिए बचा है तो जब भी आप सट कटिंग करें तो मजरमेंट अपना निकाल लें अब यह डबल तीरा हो गया बांकी का खर्चा सब कुछ हो गया अब जो है नेश्ट वीडियो में मिश्की स्टीचिंग करेंगे कुछ इस तरीके से यह हमारा तीरा और वाजू कटिंग हो गई तो दोस्तों उमीद करता हूं यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा समझ में आया होगा और जो है अब नेश्ट वीडियो में हम आपको बिल्किल डिटेल से बताएंगे और दिखाएंगे कि इसका पीछ वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बारा है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जो रूप्रेस करने हैं फिर मिलते हैं एक नए वीडियो को साथ तब तक के लिए नमस्कार